Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Nifty बैंक का ये पंद्रह मिनट का इंट्राडे कैंडल चार्ट एनालिसिस है, इंट्राडे कैंडल चार्ट है जिसका मैं अभी एनालिसिस कर रहा हूँ। मैं कभी भी मार्केट में ये बताता हूँ कि अगर आप Nifty पे काम करो, Bank Nifty पे काम करो, फर्स्ट कैंडल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे ये आज का फर्स्ट कैंडल है, ठीक है। फर्स्ट कैंडल इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि फर्स्ट कैंडल के लेवल का अगर ऊपर का लेवल ब्रेक हो रहा है तो पोजीशन ऑन बाइंग बनेगा, नीचे का लेवल ब्रेक हो रहा है तो पोजीशन ऑन सेलिंग बनेगा। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं, राइट। जब मार्केट में इंडेक्स साइडवे परफॉर्म करता है तो जब कुछ कुछ भी हम लोग कर नहीं सकते, राइट। तो अभी Bank Nifty में अगर आप देखेंगे, फर्स्ट डे कैंडल ब्रेक होने के बाद हम लोगों को क्या चाहिए, हम लोगों को ग्रीन कैंडल का ओपन, ग्रीन कैंडल का क्लोज चाहिए, जिसका प्रेशर ऑन बाइंग ऊपर देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं करते हुए नीचे का कैंडल जब ब्रेक करता है, ब्रेक करते करते हम लोगों को क्या चाहिए, नीचे red candle open, red candle close चाहिए। जिधर यहाँ पे इंडेक्स हम लोगों को दिया बाइंग, उसके बाद सेलिंग परफॉर्म करते हुए वो यहाँ पे जो बाइंग दिया है, यहाँ पे एसएल, जो भी एसएल वाले हैं लगा के बैठे थे चालीस पॉइंट, पचास पॉइंट, साठ पॉइंट, उन लोगों को ट्रैप करने के लिए आया। जैसे ही ट्रैप हुआ उसके बाद फिर अगेन ऊपर, यहाँ का जो बाइंग है, प्रेशर ऑन बाइंग को यहाँ से लिया। उसके बाद at the end of the day पहला कैंडल कहीं पर भी ब्रेक नहीं किया, ब्रेक किया तो फिर red candle open, red candle close करते हुए नीचे आ गया। फिर फर्स्ट डे कैंडल के लो के पास ही ये सपोर्ट लेके बैठ गया दोस्तों, समझ गए। तो आपको यहाँ पे क्या समझ में आया, आपको यहाँ पे ये समझ में आना चाहिए कि फर्स्ट डे कैंडल में हम लोगों को क्या चाहिए, हम लोगों को चाहिए level breakout support, level resistance का हम लोगों को चाहिए ब्रेकडाउन या उसके रेसिस्टेंस का चाहिए ब्रेकआउट। अब उसी तरीके से कल के लाइव मार्केट में भी अगर आप देखेंगे तो हम लोगों को एक स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रेकडाउन लेवल दिखा, जो मल्टीपल टाइम रिजेक्ट हो रहा था, जो स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रेकडाउन लेवल है वो है ये, ठीक है। मल्टीपल टाइम रिजेक्शन हम लोगों को इस लेवल से ही देखने को मिला। इसका मतलब ये है कि अगर कल Bank Nifty इस लेवल का सपोर्ट पकड़ रहा है, इसका मतलब ये है कि ये डेफिनेटली 200 ईएमए को टच करने के लिए जाएगा। ऐसा नहीं करते हुए आज का जो ब्रेकआउट का सपोर्ट मल्टीपल टाइम देते हुए साइडवे कर दिया, इस जोन को कंप्लीटली जो साइडवे कर दिया, अगर ये साइडवे मार्केट में ही अटका रहा तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते कल के डेट के लिए। पर अगर कल इसके नीचे कहीं पर भी क्लोज कर रहा है तो हम लोगों को यहाँ तक का फॉल देखने को मिलेगा। अगर ऊपर का लेवल यहाँ पे कहीं पर भी ब्रेक कर रहा है तो समझ जाना हम लोग को 200 ईएमए है, 200 ईएमए के पास हमारा लेवल यहाँ पे Bank Nifty में एक यहाँ पे बन रहा है, दूसरा यहाँ पे बन रहा है, जो तीसरा लेवल है रिजेक्शन का वो हम लोगों को 200 ईएमए तक ऊपर की तरफ लेके जाएगा। बस ये लेवल्स आप याद रखना Bank Nifty में दोस्तों। उसी तरीके से अगर हम लोग देख रहे हैं हमारा Nifty 50, तो Nifty 50 same as usual जैसे हमारा ट्रेड हुआ Bank Nifty, फिर Nifty में तो आसान है ट्रेड करना, पर Bank Nifty में थोड़ा मुश्किल है क्योंकि वॉलेटिलिटी है। अगर आप Bank Nifty में ट्रेड कर रहे हो तो एक नज़र डाल देना अपने Nifty 50 पे, क्योंकि इसका अगर आप पहला कैंडल देखेंगे, पहला कैंडल ब्रेक हुआ, ब्रेकआउट दिया एंड प्रीवियस डे का ब्रेकडाउन लेवल है वहां तक ट्रेड किया। अब उसी तरीके से पहला कैंडल का लेवल नीचे ब्रेक किया, पर नीचे कहीं पर भी red candle open red candle close नहीं किया। नीचे अगर ओपन कर रहा है तो ऊपर ही क्लोज कर रहा है, अगर ऊपर ओपन कर रहा है तो नीचे क्लोज कर रहा है, अपने पहले कैंडल के लेवल पे ही बैठा रहा। एंड जहां पे हम लोगों को प्रीवियस ब्रेकआउट मिलना था, प्रीवियस ब्रेकआउट का सपोर्ट मिला, फिर रैली। अब इसी तरीके से अगर हम लोग कल के लाइव मार्केट में काम करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट है जिसके नीचे क्लोजिंग दिया है, यहाँ पे एक ब्रेकडाउन लेवल है एंड यहाँ पे हम लोगों के लिए एक ब्रेकडाउन लेवल है। अगर याद रखना कल Nifty 50 साइडवे ओपन होता है तो हमारे लिए डिसीजन लेना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि वो लेवल के इसके ऊपर बैठा हुआ है। उसके लिए हम लोग को चाहिए ये वाला लेवल। पहला कैंडल अगर ग्रीन बना तो दोस्तों डिसीजन हमारे लिए क्या रहेगा, बाइंग का रहेगा, पर हम लोगों को इंट्राडे करेक्शन भी चाहिए, तो इंट्राडे करेक्शन में हम लोग लेंगे दोस्तों। तो अभी आपको याद रखना क्या है Nifty 50 में, अगर 22056 का लेवल ब्रेक कर रहा है तो दोस्तों डायरेक्ट फॉल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, अगर कंटिन्यू होगा तो यहाँ पे देखने को मिलेगा। और स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट जोन है Nifty 50 का 21942, ठीक है। अगर ऊपर के लेवल तरफ ब्रेक कर रहा है तो 22154 के लेवल तक हम लोगों को Nifty 50 जाता हुआ दिखेगा। अब जो भी होगा डिसीजन दोनों को लेके होगा दोस्तों, समझ गए। यही था मेरा एनालिसिस इंडेक्स पे। अगर आपको एनालिसिस समझ में आया वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.